Good morning my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सब लोग का मेरे चैनल में बहुत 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 सारा स्वागत है। तो अभी हो गया है मॉर्निंग और मॉर्निंग का मेरा सारा वर्क फिनिश हो गया था, मैंने नहा लिया था और नहाने के बाद अभी मेरी पूजा नहीं हुई थी। तो यहाँ पे क्या है, मैं लैपटॉप ऑन करके रख दे रही हूँ क्योंकि पूर्णिमा की क्लास स्टार्ट होती है साढ़े सात बजे, उसके पहले मैं सारी प्रिपरेशन करके रख देती हूँ। क्योंकि क्या होता है कभी-कभी नेटवर्क के कारण या कुछ भी के कारण थोड़ा इश्यूज़ आ जाते हैं, तो कभी क्लास कनेक्ट नहीं हो पाती है। तो मैं पहले से ही सारी चीज़ें करके रख देती हूँ ताकि सिर्फ उस वो आए और क्लास को कनेक्ट करे तो क्लास कंटिन्यू हो जाए। तो ये सारी प्रिपरेशन मैं कर रही हूँ, इसकी बुक्स वगैरह भी देख करके रख देती हूँ कि आज कौन-कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पे लगेगा। तो बस यही मेरा यहाँ का अभी जो काम मैं कर रही हूँ यही सारा काम है। उसके बाद फिर मैं करूँगी पूजा। और अभी कल मेरा फास्ट था तो अभी किसी मैंने कुछ खाया पिया नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ फास्ट में फास्ट के दूसरे दिन बिना नहाए चाय पानी कुछ भी नहीं पीते हैं, माना जाता है कि उसका कोई पुण्य नहीं मिलता है। तो बस मैं यहाँ पे कर रही हूँ सूर्य देवता को अर्क अर्क दे रही हूँ, मतलब पूजा कर रही हूँ। आप लोग भी सूर्य भगवान को ज़रूर नहलाया कीजिए, इसके बहुत सारे अपने अपने फ़ायदे हैं। तो ये देखिए बस मेरी बाहर की पूजा हो गई थी और सब पूजा करने के पहले ही हमें सूरज देवता को नहलाना चाहिए, बाद में नहीं। उसके बाद यहाँ पे मैं भगवान अंदर आ गई थी और देखिए मैं मंदिर के जो फूल कल के थे वो सारे फूल निकाल के इसको बाहर रख रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे कर ले रही हूँ इसकी डस्टिंग। डस्टिंग तो वैसे कहते हैं ना रोज़ अगर आप करते रहो ना तो धूल तो जमती नहीं है, बस मैं थोड़ा सा और पोंछ लेती हूँ क्योंकि रोज़ रोज़ का अगर कर लो ना तो इकट्ठा कोई काम नहीं बढ़ता है। तो बस मैं यहाँ पे पहले डस्टिंग कर लूँगी, उसके बाद फिर मैं अपना पूरा मंदिर डेकोरेट करूँगी फूल से, क्योंकि मुझे फूल की तो यहाँ कमी नहीं रहती, क्योंकि सामने आपने देखा है बहुत सारे फ्लावर्स के पेड़ हैं तो फूल बहुत ईज़िली मिल जाता है मुझे। तो बस मैं यहाँ पे पहले अपना मंदिर पूरा डेकोरेट कर लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं पूरे भगवान की करती हूँ पूजा। वो ये देख सकते हो आपने, मैं पूरे मंदिर को अच्छे से फूल से डेकोरेट कर रही हूँ। उसके बाद जो मेरे पास लड्डू गोपाल हैं और एक और छोटे कान्हा जी हैं, वो शंकर जी हैं छोटे से, वो जितने भी भगवान को मैं नहला सकती हूँ सारे भगवान को मैंने पहले निकाल लिया और सबको मैं नहला करके उनकी कपड़े और माला पहना दूँगी। और ये देख, देख सकते हो आप लोग, सबको पहले मैं नहलाती हूँ, उसके बाद सबकी माला और जो भी उनके कपड़े वगैरह रहते हैं वो सब पहना देती हूँ। उसके बाद यहाँ पे हैं भोले बाबा, तो मैं भोले बाबा की भी यहाँ पे पूजा कर लूँगी। और यहाँ पे आप मुझे देख रहे होंगे ना बात तो क्योंकि क्या है पूर्णिमा की मैम उसको टू टेबल्स लिखा रही थी तो क्या होता है अभी वो थोड़ा अच्छे से कॉपी नहीं कर पाती है लैपटॉप में देख के क्योंकि मैम की राइटिंग समझ में नहीं आती है उसको। तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें बतानी पड़ती हैं बीच बीच में। तो बीच बीच में हस्बी हस्बैंड यहाँ पे नहीं थी, इसलिए मुझे थोड़ा सा मतलब उधर भी ध्यान देना पड़ रहा था और पूजा में भी ध्यान देना पड़ रहा था। तो बस मैं उसी को टेबल ही बता रही थी। और यहाँ देखिए मैं ये बेलपत्र क्या होता है कि बेलपत्र एक हमारे यहाँ एक ट्यूशन का बच्चा आता है, वो मुझे दे के जाता है। तो मैं मतलब रख देती हूँ तो तीन चार दिन तो चल जाता है ये मतलब फ्रिज में रख देती हूँ तो। तो बस यहाँ पे मेरी पूजा हो गई थी और ये लास्ट बस मैं आरती कर रही हूँ, उसके बाद फिर मैं जाके बनाऊँगी चाय। और यहाँ पे मैं पूर्णिमा से ही शायद कुछ बात कर रही थी क्योंकि उसने कुछ ब्रेकफास्ट नहीं किया था तो उसको कुछ अभी खाने के लिए दिए थे उसके पापा। तो बस ये देखिए मैं अब यहाँ पे आ गई हूँ बनाने चाय। सबसे पहले मैं बना लेती हूँ चाय, उसके बाद फिर मैं बनाऊँगी खाना। क्योंकि जब तक चाय नहीं पीते हैं ना तब तक मतलब आलस आलस से भी लगती है और जैसे ही चाय पी लो तो बस एक एनर्जी सी आ जाती है। और उसके पहले मैंने एक नींबू पानी और शहद पिया था जो मैं रेगुलर पीती हूँ। तो बस यही सारी चीज़ें हैं और उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही हूँ। एक तरफ़ मैंने दाल टगा दी है पकने के लिए और इधर मैं आज पूर्णिमा बोल रही थी, मम्मा ग्रेवी वाली सब्ज़ी खाने का मन कर रहा है। तो आज ऐसा कुछ था ही नहीं कि मैं किसी की ग्रेवी बना सकूँ तो बस मैंने थोड़ा सा आलू और बैंगन को फ्राई किया है और उसके बाद थोड़ा सा प्याज पीसा था और यहीं पे मैं थोड़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना देती हूँ उसके लिए, क्योंकि उसको ऐसी ही कुछ सब्ज़ी खाने का मन था। तो ये देखिए रेसिपी मैं आपके साथ इसलिए नहीं शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपके साथ कई बार ऐसी रेसिपी शेयर की है। तो इसलिए मैं बस दिखा दे रही हूँ कि बस मैं फ़टाफट यहाँ पे बना रही हूँ। तो ये रोटी बस उसके बाद फिर मैं सारा काम, आज मुझे बहुत सारा भी काम करना है। सुबह मैंने झाड़ू पोछा तो लगाया था, बट कपड़े भी आज हैं तो वो कपड़े भी धोने हैं। और बस यही सारी चीज़ें हैं तो फटाफट मैं रोटी बना लेती हूँ और हस्बैंड की टिफ़िन भी लगा देती हूँ क्योंकि उनको जाना है ऑफिस। और उसके बाद फिर देखती हूँ पूर्णिमा की अभी क्लास चल ही रही है क्योंकि उसकी क्लास साढ़े ग्यारह बजे तक चलती रहती है। तो ये देखिए यहाँ पे अब मेरा खाना मतलब सारा चीज़ हो गया था खाने वाला तो बस मैं सोची चलो उसकी क्लास का थोड़ा सा देख लेती हूँ।
Mohammad Yusha Waseem. Not here. Nihal.
अब आपकी आएगी।
Nihal Singh.
ये वाला आएगा। What are the main parts of computer
Nihal.
जो अब आने वाला है।
Unmute yourself fast.
Yes, ma'am.
What are the main parts of computer?
Computers are used at many places.
तो क्या क्या होते हैं मेन पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर?
Computers बहुत सारी जगह में यूज होता है। Name any four place where computers are used.
हाँ हाँ हाँ, माउस और। और बस उनकी क्लास हो गई थी फिनिश। तो यार मुझे चेंज करनी थी यहाँ पे बेडशीट भी, तो बस मैं वही बेडशीट यहाँ पे चेंज करने आ गई हूँ। और अभी ये जो सामने टेबल देख रहे हो ना, ये बहुत गंदी, मतलब गंदी थोड़ा थोड़ा डस्ट पड़ रहा था। तो इतनी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना कि मैं रोज़ उसकी बारीकी से सफाई नहीं कर पाती हूँ, लेकिन आज मैंने पूरा कुछ चीज़ें ख़त्म भी हो गई थी तो भी रखी हुई थी। देख सकते हो आप नीचे पूरा कचरा रख मतलब निकाला है जो मैंने। छोटी छोटी चीज़ों का रोज़ नहीं अलग कर पाती हूँ, चलो बड़ी बड़ी सफाई तो रोज़ हो जाती है, बट मैंने सोचा चलो आज उसको भी साफ़ करती हूँ, वेस्ट वाली चीज़ें सारी फेंक देती हूँ। और इधर मैंने लगा दिया मशीन में कपड़ा भी धोने के लिए और पूर्णिमा को नहला दिया था, तो बस उसकी कॉम वगैरह कर देती हूँ यहाँ पे। और ये देखिए, और ये कितनी मस्ती कर रही है। कभी-कभी तो ये खुद ही नहलाती है, लेकिन जैसे एक दिन तो मैं इसको खुद से नहलाने के लिए छोड़ देती हूँ, बाकी हर दिन फिर मैं ही इसको नहलाती हूँ। तो चलिए इसकी मैं कॉम्ब कर देती हूँ। और ये देखिए इस कितनी मस्ती इसकी चलती रहती है। और ऑयल इसके मैंने एक दिन पहले डाला था इसके हेयर में ऑयल, लेकिन मैं सोच रही थी एक बार और लगा दूँ, फिर उसके बाद दूसरे दिन इसको वॉश कर दूँगी। और इसको ऑयल लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बोलती मम्मा सर से सबके बाल कितने सिल्की सिल्की रहते, उड़ते रहते, वैसे मुझे भी उड़ाना। तो मैं उसको मना करती हूँ नहीं बेटा अभी हम लोग को अपने बालों की केयर करना बहुत ज़रूरी है। तो बोलती ठीक है मम्मा तब तो आप लग कर दो। बस अब उसकी कॉम वगैरह हो गई थी, तो अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे झाड़ू। ये देखिए कितना मोटा मोटा कचरा निकला हुआ है आज। ये देखिए दो क्रीम थी, दोनों ये ख़त्म हो गई थी, लेकिन पता नहीं कब से रखी थी, नई भी आ गई है जबकि तब भी ये रखी हुई थी, मैंने ध्यान नहीं दिया और बस ये नीचे रखा हुआ था तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं गया। तो चलिए फिर यहाँ पे झाड़ू लगा देती हूँ मैं। और बस देखिए अंदर के सारे काम हो गए थे, कपड़े भी मेरे वॉश हो गए थे, तो बस मैं इनको सूखने के लिए डालने आई थी। तो जब मैंने सुबह जब इनको धोने का प्लान बनाया था ना, तो अच्छी खासी धूप थी, तो मुझे लगा धो देती हूँ, अच्छे से कपड़े सूख जाएँगे। बट जैसे ही मैं इनको धो के वहाँ बाहर लाई और देखा तो मौसम के मिजाज बिल्कुल बदल चुके थे और यहाँ धूप की जगह पूरी छाँव आ गई थी। तो ऐसा भी लग रहा है कि बहुत तेज़ बारिश होगी, बट क्या करें, अब इसको धोया है तो डालें, मैं हवा से ही थोड़े बहुत सूख जाएँगे तो मैं डाल तो देती हूँ, अगर बारिश होगी तो फिर मैं इनको निकाल लूँगी। और कपड़े भी बहुत सारे हो गए थे, छोटे-छोटे भी पूर्णिमा के हो गए थे, उनके पापा के हो गए थे, तो बस हो गए, ठीक है डाल देती हूँ, नहीं सूखेंगे तो फिर मैं अंदर पंखे में डाल दूँगी तो सूख जाएगा हवा से। चलिए ठीक है मैं कपड़े डाल लेती हूँ, फिर मिलते हैं आपसे।
आफ्टरनून, अब मैं हो गई थी फ्री। आप लोग ने देखा होगा बस अभी मैं कपड़े डाल के और अभी टाइम हो रहा है एक बज गए हैं, तो मैं बहुत थक गई हूँ। और ये देखिए मैंने अभी लिया है खाना, तो बस अब मैं इसको खाऊंगी। और अभी कल मेरा व्रत था और हमारे यहाँ पे क्या होता है कि व्रत जिस दिन भी व्रत रहो ना उसके दूसरे दिन बिना मतलब नहाए चाय पानी नहीं पीते हैं। तो मैंने चाय तो पी ली थी, उसके बाद खाना नाश्ता कुछ भी नहीं किया था, बस अभी जस्ट फ्री हुई हूँ तब खाना खाऊंगी। और सोचा था कि आज कुछ मतलब कुछ मीठा रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी, कुछ स्वीट डिश शेयर करूँगी, तो वो चीज़ें मैं नहीं कर पाई हूँ, तो वो मैं किसी और वीडियो में कर दूँगी। तो बस ठीक है, चलिए मैं यहाँ पे कर रही हूँ वीडियो का एंड। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and please please comment ज़रूर कीजिएगा।